अलो फ्रेंड्स एक बार फिर से स्वागत हमारे चैनल पर और एक नए वीडियो के साथ तो आज हम बात करने वाले हैं कि आपका जो स्मार्ट फोन होता है अगर वो रिबूट करते हैं तो आप उसका आपका जो फिंगर प्रिंट है वो स्टार्टिंग में रिबूट करने के बात तुरंट क्यों नहीं काम करता है तो आप इसके बारे में हम बात करेंगे कि यह क्यों नहीं करता है इसका क्या रिजन है तो चलिए शुरू करते हैं तो हम बात करने वाले हैं कि आज का जो हमारा स्मार्ट फोन है अगर उसको हम रिबूट कर देते हैं तो वह उसका का fingerprint scanner क्यों काम करता है विसकली क्या है कि यह fingerprint biometric होता है और यह data हमारा जो data है कई जगहां होता है जिसे कि बैंक्ट में भी होता अधार कार्ड में भी होता है इन सब को security का एक तो बहुत बड़ा रीजन है दूसरी बात यह है कि अगर आपका फोन रिस्टार्ट हुआ है तो यह डारेक्ट इसलिए नहीं काम करता है क्योंकि आप अगर बार बार अगर फिंगर्प्रिंट से भी अगर ओपन हो जाता है तो आप उसका अपना पासवर्ट एक तो लोगों की आदती है है कि जब से फिंगर्प्रिंट आ गया है तो लोग पासवर्ट तो बिल्कुल भूल गये हैं पासवर्ट उनको पता ही नहीं होता बस फिंगर्प्रिंट लगा है तो एक रीजन यह भी हो सकता है कि वह रिस्टार्ट करने बाद वाद खुद अपना पाइटन उसमें डाले यह पासवर्ट डालें तो यह भी एक रीजन है क्योंकि यह बैयोमेट्रिक बैसिकली काम कर से करता है बैयोमेट्रिक काम करने जब भी आप कभी फिंगर्प्रिंट सेट करते हो तो बाइमेट्रिक देखने मल्टीपल कई बार आपको उंगलियों का हर एंगल से इधर से है कि अगर आप फिंगर्प्रिंट की जो वर्किंग है अगर जो हमारे मजदूर लोग है या फिर सर्दियों की दिनों में अगर आपकी फिंगर कहीं ज्यादा कहीं कट गया है या फिर वो रूखा सा हो गया है तो उस केस में भी काम ने करता है बात करते हैं कि अगर कुछ जैसे कि आप युनाइटे स्टेट में ऐसा माना जाता है कि पुलिस जो है वहां की जो पुलिस है आपको जबर्दस्ती फिंगर पिंट आपसे पंच करा सकती है किसी भी कारण लेकिन आपसे पासवर्ड नहीं लगवा सकती है तो यह एक सबसे बड़ा कारण जो सेक्यूर्ट पहले या तो आप अपाइटर से ओपन करिए या फिर उसमें जो लॉप डाल रखा है लॉक से ऊपन करिए 2 ऐपो मिलेंगे अब कभी भी आपको फोन आपका finger print से नहीं होगा तो आज I hope आप लोग समझ गये होंगे कि आज जो मैंने बताया है कि कैसे फिंगर्ड पिन का वर्क होता है और यह क्यों नहीं चलता है तो आप लोगों को अगर यह अच्छा लगा तो आप कमेंड करके ज़रूर बताईए और शेयर करिए और ऐसे ही लाइक करते रहिए तो आज के दिन इतना हैं फिर अगले एक सब्सक्राइब करूंगा कि यह वीडियो आपको बना के आपके सामने में देता हूं ठीक है दोस्तों तो मिलते हैं नेक्स्ट एक नई जानकारी के साथ थैंक्यू दोस्तों